नमस्कार साथियों, जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Rockinginformation पर। मैं आपके साथ विजय जायसवाल। साथियों, आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो पर पियाजे, कोहलबर्ग, पावलाव, स्किनर, वाइगोत्सकी, थार्नडाइक से संबंधित आपके जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में, वो क्वेश्चन आज डिस्कस करेंगे, जो कई बार रिपीटेड क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि पियाजे थे, जो आपके पियाजे थे वो क्या थे? आपके खगोलविद थे, भूगर्भ शास्त्री थे, मनोवैज्ञानिक थे कि समाजशास्त्री थे? तो पियाजे क्या थे प्यारे साथियों? तो आपके क्या है, मनोवैज्ञानिक थे। ठीक है, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं साथियों। अगला क्वेश्चन है कि इंद्रिय जनित गामक अवस्था होती है, जो इंद्रिय जनित गामक अवस्था होती है वो क्या होती है? दोस्तों ये जो आपकी पियाजे ने दिया था, चार अवस्थाएं बताई थी आपकी, कई बार पूछा गया पियाजे की अवस्थाएं कितनी, तो आपको बता देना है चार अवस्थाएं हैं। ठीक है, कितनी अवस्थाएं हैं प्यारे साथियों? चार अवस्थाएं हैं आपकी पियाजे की। ठीक है, कौन कौन सी अवस्थाएं हैं चलिए डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि पियाजे की चार अवस्थाओं में से आपका एक से एक नंबर का तो पक्का पूछा ही जाता है, कोई भी TET TET की एग्जाम हो। ठीक है, तो संवेदी गामक अवस्था जो होता है आपका, संवेदी गामक अवस्था में आपका जन्म से लेके दो वर्ष तक, यानी जीरो से दो वर्ष तक का होता है संवेदी गामक अवस्था। फिर होता है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। ठीक है, पूर्व संक्रियात्मक आपका होता है दो से सात वर्ष तक के बच्चों के लिए। ठीक है, इसके बाद होता है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। ठीक है, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में आपका होता है सात से ग्यारह वर्ष तक के बालक आते हैं। ठीक है, और फिर चौथा होता है आपका प्यारे से होता है औपचारिक क्रियात्मक अवस्था। ठीक है, औपचारिक में आपका आता है ग्यारह से पंद्रह वर्ष तक के बालक। ठीक है, तो क्वेश्चन में क्या पूछा गया है? क्वेश्चन में पूछा गया है प्यारे साथियों कि इंद्रिय जनित गामक अवस्था होती है जन्म से तीन वर्ष, दो से सत्ताईस वर्ष, जन्म से दो वर्ष, ग्यारह से अठारह। तो जन्म से दो वर्ष आपकी क्या है, इंद्रिय जनित गामक अवस्था होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस अवस्था में भाषा संबंधी योग्यता का विकास अपने चरमोत्कर्ष पर होता है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, इंद्रियजनित गामक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। ठीक है, तो निम्नलिखित में से किस अवस्था में भाषा संबंधी योग्यता का विकास अपने चरमोत्कर्ष, चरम उत्कर्ष पर होता है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। ठीक है दोस्तों, मैं आपको बता दूं, मैं जीन पियाजे का पूरा वीडियो बनाया हूं और आपके मनोवैज्ञानिक जो थार्नडाइक हैं उनका भी मैंने एक सिंगल वीडियो बनाया है। तो उससे रिलेटेड जितने क्वेश्चन बनते हैं आप हमारे वीडियोज़ में जाइए, वहां पर आपको मिल जाएंगे, क्योंकि यहां से आपके एक दो क्वेश्चन हर एक TET के एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, निश्चित क्वेश्चन है ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
अगला क्वेश्चन है प्यारे साथियों, तो पियाजे के अनुसार विकास की पहली अवस्था जो जन्म से लगभग दो वर्ष तक के दौरान बच्चा सबसे बेहतर सीखता क्या है, जिसे हम क्या बोलते हैं, संवेदी गामक अवस्था, जीरो से दो वर्ष बोलते हैं ना। तो उसमें क्या है, बच्चा क्या है सबसे बेहतर सीखता है, क्या सीखता है? निष्क्रिय शब्दों को समझने के द्वारा, अमूर्त तरीके के चिंतन के द्वारा, भाषा के नए अर्जित ज्ञान के अनुप्रयोग द्वारा या इंद्रियों के प्रयोग द्वारा। तो क्या सीखता है प्यारे साथियों? इंद्रियों के प्रयोग द्वारा ही सीखता है जब बच्चा जन्म से दो वर्ष तक होता है, यानी कि संवेदी गामक अवस्था में रहता है। ठीक है, चले नेक्स्ट देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है प्यारे साथियों कि पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास के किस चरण पर बच्चा वस्तु स्थायित्व को प्रदर्शित करता है? मूर्त संक्रियात्मक चरण, औपचारिक संक्रियात्मक चरण, संवेदी प्रेरक चरण, पूर्व संक्रियात्मक चरण। ठीक है, क्या पूछा गया है? संज्ञानात्मक विकास के किस चरण पर बच्चा वस्तु स्थायित्व को प्रदर्शित करता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? पूर्व संक्रियात्मक चरण में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्न में से किसका कथन है कि ज्ञानात्मक विकास नकल पर आधारित न होकर खोज पर आधारित है? क्या है? ज्ञानात्मक विकास नकल पर आधारित न होकर खोज पर आधारित है। किनका है? जीन पियाजे का है, कोहलबर्ग का है, स्किनर का है कि वाइगोत्स्की है? तो किसका कहना है या किनका मत है दोस्तों? ये आपका हो जाएगा, इसका राइट आंसर है जीन पियाजे का। ठीक है, हम आपको जीन पियाजे, कोहलबर्ग, वाइगोत्स्की, पावलाव, स्किनर, थार्नडाइक से संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे इसी वीडियो में आज हम देखने वाले हैं। ठीक है, तो वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि पियाजे के अनुसार कोई बच्चा किस अवस्था में अपने परिवेश की वस्तुओं को पहचानने एवं उनमें विभेद करने लगता है। जब कोई बच्चा किसके पियाजे के अनुसार पियाजे के अनुसार जब कोई बच्चा किस अवस्था में अपने परिवेश की वस्तुओं को पहचानने एवं उनमें विभेद करने लगता है। ठीक है, बच्चा अपने चारों तरफ की जो परिवेश की वस्तुएं होती हैं उनको पहचानना और उनमें विभेद करना कब करता है बच्चा? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में बच्चा ऐसा करता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, पियाजे ने किसी बच्चे के विचारों में नए विचारों के समावेश हो जाने को क्या कहा है? पियाजे ने किसी बच्चे के विचारों में नए विचारों को समावेश हो जाने को क्या कहा है? व्यवस्थापन, सात्मीकरण, खोज, निर्माण। ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा सात्मीकरण कहा है। क्या कहा है प्यारे साथियों? सात्मीकरण। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, बच्चों के विकास से संबंधित निर्माण एवं खोज का सिद्धांत निम्न में से किसने दिया? क्या क्वेश्चन है? बच्चों के विकास से संबंधित निर्माण एवं खोज का सिद्धांत निम्न में से किसने दिया था? तो स्किनर ने, वाइगोत्स्की ने, जीन पियाजे ने, कोहलबर्ग ने। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा प्यारे साथियों? जीन पियाजे ने कहा था कि बच्चों के विकास में संबंधित निर्माण एवं खोज का सिद्धांत किसने दिया? जीन पियाजे ने दिया। ठीक है, अगर आप मेरे सिंगल जो वीडियो जीन पियाजे का थार्नडाइक का मैंने बनाया है, अगर आपने उस उस वीडियो को देखा होगा तो ये सारे क्वेश्चन आप सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, बहुत ही आसान है क्वेश्चन है, लेकिन आपको उसको रीड करना पड़ेगा। ठीक है, चलिए कोई नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पियाजे द्वारा बताई गई bal vikas की चार अवस्थाओं में औपचारिक अथवा अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था की अवधि पूछा गया है। क्या पूछा गया? औपचारिक और या अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। तो मैंने पहले बता दिया था आपको, औपचारिक या अमूर्त जो संक्रियात्मक अवस्था आपसे ग्यारह से पंद्रह तक होती है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? डी नंबर, ग्यारह से लेकर प्रौढ़ावस्था तक। ठीक है, और जन्म से दो वर्ष आपका क्या होता है? संवेदी गामक अवस्था। ठीक है, और आपका दो से सात वर्ष में होता है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, और सात से ग्यारह आपका होता है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। ठीक है, और अमूर्त आपका होता है ग्यारह से लेकर प्रौढ़ा तक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। बच्चों में भाषा का विकास किस अवस्था में प्रारंभ हो जाता है? जो बच्चों में भाषा का विकास होता है वो किस अवस्था में प्रारंभ हो जाता है? संवेदी गामक अवस्था में, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में या अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था में? तो प्यारे साथियों, जो बाल बच्चों में भाषा का विकास की अवस्था किस अवस्था में प्रारंभ हो जाता है? पियाजे ने कहा है, क्या कहा है, किस अवस्था में कहा है कि बच्चे की भाषा का विकास की अवस्था जो प्रारंभ हो जाती है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में प्रारंभ हो जाती है। ठीक है, B is the right answer. Next question देख लेंगे। पियाजे के अनुसार वर्ष से कम आयु के बालकों में संज्ञानात्मक परिपक्वता का अभाव पाया जाता है। पियाजे के अनुसार वर्ष से कम आयु के बालकों में संज्ञानात्मक परिपक्वता का अभाव पाया जाता है। छः, आठ, नौ, दस। कितने वर्ष के कम आयु के बालकों में संज्ञानात्मक परिपक्वता का अभाव पाया जाता है? छः वर्ष, आठ वर्ष, नौ वर्ष, दस वर्ष। ठीक है, तो छः वर्ष के बच्चों में बालकों में क्या पाया जाता है? संज्ञानात्मक परिपक्वता का अभाव पाया जाता है। क्योंकि जब दस वर्ष का हो जाएगा, आठ नौ के, ये तो संज्ञानात्मक का परिपक्वता का भाव हो जाता है, उसमें समझने लगते हैं। ठीक है, लेकिन आपके छः वर्ष का बालक नहीं समझ पाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार किस अवस्था में बालक परिकल्पनात्मक ढंग से समस्याओं पर विचार कर सकता है? अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, इंद्रिय जनित गामक अवस्था। दोस्तों जो पियाजे के चार अवस्थाएं हैं, इनसे दो से तीन नंबर का क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। अगर आपने हमारा इसका सिंगल वीडियो देख लिया तो आपको समझ लिए दो से चार नंबर पक्के हो जाएंगे, उसको कोई रोक नहीं सकता। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार किस अवस्था में बालक परिकल्पनात्मक ढंग से समस्याओं पर विचार कर सकता है? कौन से? अमूर्त क्रियात्मक, अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था में, ठीक है। ये किस में होता है आपका अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था? ग्यारह से पंद्रह वर्ष या ग्यारह से प्रौढ़ावस्था तक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है प्यारे साथियों, इसको आप नोट कर लीजिएगा। वेरी वेरी मोस्ट क्वेश्चन है ये, ठीक है। वातावरण के अनुसार स्वयं को ढालना कहलाता है। जो वातावरण के अनुसार स्वयं को ढालना क्या कहलाता है? साम्यीकरण, समायोजन, अनुकूलन, सहकारिता। काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है, कंफ्यूजन बहुत होता है इस टाइप के क्वेश्चन में, तो अनुकूलन होता है, ठीक है। वातावरण के अनुसार स्वयं को ढालना, वातावरण और अनुकूलन का बहुत ही बड़ा संबंध है, बॉन्डिंग है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है कि पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार विकास क्या होता है? रुक रुक कर चलने की प्रक्रिया है, निरंतर चलने की प्रक्रिया है, रुक रुक कर एवं निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, या आपके उपरोक्त में से कोई नहीं है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। विकास जो होती है निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिक्षकों को प्रयोगात्मक शिक्षा एवं व्यवहारिक शिक्षा पर बल देना चाहिए। प्रयोगों के माध्यम से बालकों में नवीन विचार का संचार होता है एवं इससे उनमें मौलिकता का सृजन होता है। निम्न में से यह कथन संबंधित है, किससे संबंधित है प्यारे साथियों? कथन आप एक बार और पढ़ लीजिएगा ध्यानपूर्वक, ठीक है। क्वेश्चन आप दो बार रिपीट जरूर कीजिए, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के शैक्षिक महत्व से संबंधित है यह कथन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि निर्माण और खोज का सिद्धांत निम्नलिखित में से किसने दिया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको नोट कर लीजिएगा। निर्माण एवं खोज का सिद्धांत निम्नलिखित में से किसने दिया था? वाइगोत्सकी, कोहलबर्ग, जीन पियाजे, अब्राहम मास्लो, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जीन पियाजे ने दिया था निर्माण और खोज का सिद्धांत, ठीक है। आपका निर्माण और खोज का सिद्धांत। और आपके जीन पियाजे कहाँ के वैज्ञानिक थे? स्विट्जरलैंड के वैज्ञानिक थे। कौन से वैज्ञानिक थे? चिकित्सक वैज्ञानिक थे, ठीक है। ये भी ध्यान लेना, कई बार पूछा गया है। तो आपके जीन पियाजे क्या है? चिकित्सक वैज्ञानिक थे और इन्होंने बच्चों की अवस्थाओं से हुए परिवर्तन को खोजा और इस अवस्था का सिद्धांत भी कहते हैं आपको, ठीक है। और काफ़ी सारे इससे क्वेश्चन बनते हैं। ज्ञानात्मक विकास जीन पियाजे का है, संज्ञानात्मक विकास, ठीक है, और संज्ञानात्मक, ज्ञानात्मक, विकासात्मक भी विकास है। और सर्वप्रथम अपने बच्चों पर प्रयोग किसने किया? तो जीन पियाजे ऐसे वैज्ञानिक है जिन्होंने अपने बच्चों पर प्रयोग किया था। तो काफ़ी ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है प्यारे साथियों, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन क्या है देखते हैं। निम्न में से किसने नैतिक विकास की अवस्था के सिद्धांत का प्रतिपादन किया? किसने किया नैतिक विकास की अवस्था का? जीन पियाजे, लॉरेंसन, को, कोहलबर्ग, फ्रायड, सियर्स। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? लॉरेंस कोहलबर्ग ने किया था। किसका? नैतिक विकास की अवस्था का सिद्धांत आपका लॉरेंस कोहलबर्ग ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, और लाइक का बटन दबा दीजिए और वीडियो को शेयर भी कर दीजिए व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम। क्वेश्चन है कि कोहलबर्ग द्वारा प्रतिपादित नैतिक विकास के सिद्धांत के अनुसार पूर्व नैतिक अवस्था की अवधि है। कोहलबर्ग द्वारा प्रतिपादित नैतिक विकास के सिद्धांत के अनुसार पूर्व नैतिक अवस्था की अवधि क्या क्या है आपकी? ठीक है, जन्म से पाँच वर्ष की आयु तक, जन्म से दो वर्ष, तीसरे वर्ष, तीन से छः वर्ष और सात से लेकर किशोरावस्था। तो कोहलबर्ग द्वारा प्रतिपादित नैतिक विकास के सिद्धांत के अनुसार नैतिक अवस्था की अवधि क्या हो जाएगी प्यारे साथियों? जन्म से दो वर्ष की आयु तक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। सारे टॉप क्वेश्चन है प्यारे साथियों। कोहलबर्ग द्वारा प्रतिपादित नैतिक विकास की अवस्था के सिद्धांत के अनुसार नैतिक या चरित्रिक विकास की चरम अवस्था क्या है? क्या पूछा गया? चरम अवस्था, स्वकेंद्रिक अवस्था, परंपराओं को धारण करने वाली अवस्था, आधारहीन आत्मचेतन अवस्था, आधारयुक्त आत्मचेतना अवस्था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा प्यारे साथियों? आधारयुक्त आत्मचेतन अवस्था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कोहलबर्ग के अनुसार सही और गलत के बारे में बच्चे चिंतन करते हैं। किसके अनुसार पूछा गया? कोहलबर्ग के अनुसार जो बच्चे होते हैं क्या है, सही और गलत का चिंतन जो है करते हैं। क्या करते हैं? अलग आयु में अलग तरीके से, अलग चरणों में समान तरीके से, संदर्भ के अनुसार, अभिभावकों द्वारा प्रदत्त निर्देशों के अनुसार। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अलग अलग आयु के अलग आयु में अलग तरीके से चिंतन करते हैं। ठीक है, बच्चा दो, दो वर्ष का होगा तो उसकी सोच अलग होगी, बच्चा चार वर्ष का होगा उसकी सोच अलग होगी, बच्चा आठ वर्ष का होगा उसकी सोच अलग होगी, बच्चा बच्चा आपका चौदह वर्ष का है वो भी उसकी भी सोच अलग होगी। तो सभी की भी सोच अलग होगी, इसलिए चिंतन करते हैं। ठीक है, तो कोहलबर्ग के अनुसार सही और गलत के बारे में बच्चे क्या है, अलग आयु में अलग तरीके से चिंतन करते हैं। नेक्स्ट है कि कोहलबर्ग के अनुसार परंपरागत नैतिक स्तर का काल है। जो परंपरागत नैतिक स्तर का काल है वो कौन सा है? चार से दस, तेरह से आगे, दस से तेरह के बीच में, तीन से तेरह के बीच में। ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? दस से तेरह वर्ष के बीच में सही आंसर होगा। क्या? कोहलबर्ग परंपरागत नैतिक स्तर का काल, जो आपके परंपरागत नैतिक स्तर का काल है वो दस से तेरह वर्ष के बीच में होता है। किसके अनुसार? कोहलबर्ग के अनुसार।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसका संबंध पूर्व नैतिक स्तर से है? क्या है? पूर्व नैतिक स्तर से पूछा गया है। आत्मकेंद्रित निर्णय, परस्पर एकजुट उन्मुखीकरण, सार्वभौमिक नैतिक सिद्धांत उन्मुखीकरण, अधिकार संरक्षण उन्मुखीकरण उन्मुखीकरण। ठीक है, तो इसका निम्नलिखित में से किसका संबंध आपका पूर्व नैतिक स्तर से पूछा गया है, तो किसका हो जाएगा? आत्मकेंद्रित निर्णय। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बच्चों में आधारहीन आत्मचेतना का संबंध उसके विकास की किस अवस्था से संबंधित है? पूर्व बाल्यावस्था, बाल्यावस्था और किशोरावस्था या कि इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? किशोरावस्था। ठीक है, इसका राइट आंसर आपका किशोरावस्था हो जाएगा कि बच्चों में जो आधारहीन आत्मचेतना का संबंध होता है, क्या होता है? आधारहीन आत्मचेतना का संबंध किससे होता है? विकास की किस अवस्था से संबंधित है? आपका किशोरावस्था से संबंधित है। ठीक है, क्योंकि आधारहीन आत्मचेतना आपकी किशोरावस्था में ही संभव है, क्योंकि ऐसे ही आपको पता है किशोरावस्था बहुत ही विचलित अवस्था होती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से अधिगम में कौन सा सिद्धांत यह बताया है कि जब कुछ पढ़ाया जाए अथवा कुछ सीखने के लिए कहा जाए तो उसे अपने समग्र रूप से ही बच्चों के सामने प्रस्तुत करें। क्या पूछा गया है? जब कुछ पढ़ाया जाए, सीखने को कहा जाए तो अपने समग्र रूप से बच्चों के सामने प्रस्तुत किया जाए तो क्या होगा? ये तो ये सिद्धांत बताता है। ठीक है, कौन सा? अंतर्दृष्टि सूझबूझ का सिद्धांत है, सक्रिय अनुबंधन का सिद्धांत है, या आपका अनुकरण का सिद्धांत है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अंतर्दृष्टि सूझ का सिद्धांत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है साथियों। ठीक है, निम्नलिखित में से किसने अनुबंधन अनुक्रिया का सिद्धांत दिया? पावलाव, स्किनर, थार्नडाइक, कोहलर। ठीक है, यहाँ पे कोहलर है, ध्यान दीजिए कोहसर लिखा हुआ है, ये ला बना हुआ है। ठीक है, कोहलर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? निम्नलिखित में से किसने अनुबंधन अनुक्रिया का सिद्धांत दिया? तो जो आपका अनुबंधन अनुक्रिया का सिद्धांत है उसने पावलाव ने दिया था। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, अनुबंधन अनुक्रिया पावलाव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने अनुबंधन अनुक्रिया का सिद्धांत दिया? तो ये आपका पावलाव हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा? पावलाव हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पावलाव ने अनुबंधन संबंधी प्रयोग किया। पावलाव ने अनुबंधन संबंधी प्रयोग किया, ये भी very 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 important है, बहुत बार पूछा गया है कि पावलाव ने अनुबंधन संबंधी प्रयोग किया था। क्या? कबूतर, बिल्ली, चूहा, कुत्ता। तो मैं आपको बता दूं पावलाव ने किस पर प्रयोग किया था प्यारे साथियों? आपका क्या कुत्ते पर प्रयोग किया था। ठीक है, ध्यान दीजिएगा।
पावलाव ने किस पर प्रयोग किया था? कुत्ते पर किया था। और आपका जो मनोवैज्ञानिक है आपके थार्नडाइक प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत जिन्होंने दिया था, उन्होंने बिल्ली पर प्रयोग किया था। किस पर? भूखी बिल्ली पर किसने प्रयोग किया था? थॉर्नडाइक ने किया था। कई बार पूछा गया कि भूखी बिल्ली पर बिल्ली पर किसने प्रयोग किया, तो भैया थार्नडाइक ने किया। ठीक है, बिल्ली पर थार्नडाइक, और कुत्ते पर किसने किया, तो पावलाव ने किया। तो यह चीज़ें ध्यान दीजिएगा, कई बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि अधिगम के किस सिद्धांत के आधार पर बालक में भय, प्रेम एवं घृणा के भाव आसानी से उत्पन्न किए जा सकते हैं। किस सिद्धांत की बात की गई जिसमें आपका बालक में भय, प्रेम, घृणा के भाव आसानी से उत्पन्न किए जाते हैं? तो आपका क्या है? अनुभवजन्य अधिगम सिद्धांत, अंतर्दृष्टि, शा, शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत और प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत भी है, जिसमें आपका क्या आता है? भय, प्रेम एवं घृणा के भाव आसानी से उत्पन्न किए जाते हैं। किस पर? बालक पर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। जब किसी क्रिया को बार बार दोहराया जाता है तो अस्वाभाविक उद्दीपक भी वही प्रतिक्रिया देने लगता है जो स्वाभाविक उद्दीपक देता है। यह अधिगम का निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत है? ये टॉप क्वेश्चन है दोस्तों, ये आपके पेडागॉजी का टॉप क्वेश्चन है, इसको एक बार और रिपीट कर पढ़ते हैं। जब किसी क्रिया को बार बार दोहराया जाता है तो अस्वाभाविक उद्दीपक भी वही प्रतिक्रिया देने लगता है जो स्वाभाविक उद्दीपक देता है। ठीक है, मतलब यह बात है कि मान लीजिए कोई नकली चुंबक है, ठीक है, जब हम बार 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 उसी चीज़ का प्रयोग करते रहेंगे, दोहराते रहेंगे, तो वो जो असली चुंबक है ना, तो उसी उसी के बाहर उसका काम करने लगता है। वही आपके उद्दीपक का है। उद्दीपक मतलब होता है उत्तेजना। ठीक है ना, तो इसका राइट आंसर कौन सा सिद्धांत हो जाएगा आपका? अंतर्दृष्टि, शास्त्रीय अनुकरण, अनुभवजन। तो लगभग शायद सभी को मालूम अब पड़ गया होगा कौन का शास्त्रीय अनुबंधन का सी सिद्धांत होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अधिगम का कौन सा सिद्धांत यह बताता है कि सीखने हेतु कार्य को दोहराना आवश्यक है? क्या है? अधिगम का सिद्धांत कौन सा बताता है कि सीखने हेतु कार्य का दोहराना आवश्यक है? प्रयास एवं त्रुटि, शास्त्रीय अनुबंधन, अभि अनुभवजन्य अनुकरण। ठीक है, तो सिद्धांत कौन सा सिद्धांत बताता है कि सीखने हेतु कार्य को दोहराना आवश्यक है? ठीक है, तो कौन बताता है? अनुभवजन्य अधिगम, क्योंकि हम जब दोहराते हैं कार्य को तो हमें क्या अनुभव मिलता है, तो आपका अनुभवजन्य अधिगम सिद्धांत हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने बच्चों की अंतःक्रियाओं के उनके विकास का मूल आधार माना? Very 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 important question है प्यारे साथियों, नोट कर लीजिएगा। ठीक है, इसको स्क्रीनशॉट लीजिए या आपकी नोट्स में नोट कर लीजिए कि निम्नलिखित में से किसने बच्चों की अंतःक्रियाओं को, क्या पूछा गया है, बच्चों के अंतःक्रियाओं को उनके विकास के मूल आधार माना है। लॉरेंसन कोहलबर्ग, लेव वाइगोत्स्की, जीन पियाजे, स्किनर। तो किसने माना है प्यारे साथियों? राइट आंसर क्या हो जाएगा? लेव वाइगोत्स्की ने माना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये भी क्वेश्चन है, नोट कर लीजिएगा, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आज के फैक्ट हैं कि वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे साथी समूह के सक्रिय सदस्य कब होते हैं। वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे साथी समूह के सक्रिय सदस्य कब होते हैं? पूर्व बाल्यावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था या प्रौढ़ावस्था। तो प्रौढ़ावस्था तो हो नहीं सकता, ठीक है। आपका इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? किशोरावस्था में, ठीक है, किशोरावस्था is the right answer. Next देखेंगे कि निम्नलिखित में से किसने सामाजिक विकास का सिद्धांत दिया। ये भी आपका very very most important question है कि निम्नलिखित में से किसने सामाजिक विकास का सिद्धांत दिया। अब आपके एग्जाम में आ गया कि बताइए कि किसने सामाजिक विकास का सिद्धांत दिया, ठीक है, पियाजे, कोहलबर्ग, वाइगोत्स्की, टेलर। तो आपका राइट आंसर क्या होना चाहिए? वाइगोत्स्की होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि सामाजिक विकास का सिद्धांत किसने दिया? वाइगोत्स्की ने दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से <clears throat> किस मनोवैज्ञानिक ने सहयोगात्मक समस्या समाधान पर बल दिया? जीन पियाजे, लेव वाइगोत्स्की, रास, कोहलबर्ग। किसमें मनोवैज्ञानिक ने सहयोगात्मक समस्या समाधान पर बल दिया? तो किसने बल दिया है आपका? लेव वाइगोत्स्की ने बल दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अधिगम से संबंधित अभ्यास का नियम निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक ने दिया? क्या क्वेश्चन है प्यारे साथियों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभ्यास का नियम निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने दिया? अधिगम से संबंधित अभ्यास का नियम कौन से वैज्ञानिक? स्किनर ने दिया, थार्नडाइक ने, मास्लो ने, पियाजे ने, ठीक है। तो किसने दिया था आपका? थार्नडाइक ने दिया था, ठीक है। क्या दिया था? अधिगम संबंधी अभ्यास का नियम। प्रयास एवं त्रुटि का नियम, अभ्यास का नियम आपका शिक्षा मनो के बुक्स भी थार्नडाइक ने दी, एनिमल इंटेलिजेंस की बुक भी आपकी थार्नडाइक ने दी, ठीक है। ये अमेरिकी वैज्ञानिक है, पशु वैज्ञानिक है आपके थार्नडाइक, और प्रथम शैक्षिक मनोवैज्ञानिक भी आपके थार्नडाइक है। इनका मुख्य नियम हो गया अभ्यास का, तत्परता का, प्रभाव का, परिणाम का, चार इनके मुख्य नियम है। गौण नियम इनके पांच हैं, बहुपद क्रिया, मनोवृत्ति, आंशिक क्रिया, आत्मकिरण और साहचर्य किया। इन्होंने एस आर थ्योरी भी दिया, प्रयोग बिल्ली पर किया, ठीक है। तो थार्नडाइक से काफ़ी सारे क्वेश्चन बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा विद्वान सिद्धांत, सॉरी निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत छात्रों के व्यवहार को वांछित स्वरूप तथा दिशा प्रदान करने में शिक्षकों की सहायता करता है? अंतर्दृष्टि सिद्धांत, प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत, अनुकरण का सिद्धांत, अनुभवजन का सिद्धांत। क्या है यहाँ पर? व्यवहार को वांछित रूप से दिशा प्रदान करने में शिक्षकों की सहायता करता है, ठीक है। तो कौन सा हो जाएगा? प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया आपका कि अधिगम के प्रयास एवं त्रुटि सिद्धांत के अनुसार, जो आपका अधिगम के प्रयास एवं त्रुटि के सिद्धांत है उसके अनुसार सीखने की प्रक्रिया में व्यक्ति गलतियां कर सकता है, किंतु बार बार किए गए प्रयासों के बाद वह सीखने में सफल हो जाता है। इस सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? दोस्तों डायरेक्टली भी पूछा जा सकता था, ठीक है, लेकिन घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आपका राइट आंसर इसका होगा प्यारे साथियों क्या होगा? थार्नडाइक, ठीक है, क्या हो जाएगा? थार्नडाइक हो जाएगा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शिक्षा मनोवैज्ञानिक ने अभिप्रेरणा एवं अधिगम के बीच संबंध स्थापित करते हुए यह कहा कि अभिप्रेरणा से उत्पन्न क्रियाशीलता ही सीखने के लिए उत्तरदायी है? क्या क्वेश्चन है? किस शिक्षा मनोवैज्ञानिक ने अभिप्रेरणा एवं अधिगम के बीच में, क्या पूछा गया है, अभिप्रेरणा और अधिगम के बीच में संबंध स्थापित करते हुए कहा कि अभिप्रेरणा से उत्पन्न क्रियाशीलता ही सीखने के लिए उत्तरदायी है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपके? स्किनर ने कहा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आपके दोस्तों पूछा गया एग्जाम में, ठीक है। मोस्ट लगा लीजिएगा इसको, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है <clears throat> कि निम्न में से क्या पुनर्बलन का उदाहरण है। पुनर्बलन का उदाहरण काफ़ी बार पूछा गया आपका, ठीक है। दंड, पुरस्कार, प्रशंसा, ये सभी। <coughs> तो आपका क्या पुनर्बलन का दंड भी है, पुरस्कार भी है, प्रशंसा भी है, ये सभी है। तो दोस्तों कैसा वीडियो लगा हो लाइक कमेंट कर जरूर बताएं और सभी दोस्तों में शेयर कर दें, क्योंकि हमारा सपना शिक्षा को अपना, सबका साथ सबका विकास। दोस्तों इसी तरह वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को ज्वाइन कीजिए और बेल आइकन ऑल में क्लिक कर लीजिए, क्योंकि नए अपडेट आपको जो भी होंगे वीडियो आएंगे वो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।